नमस्कार, कैसे हैं आप? वैकल्पिक चिकित्सा में मैं Nirdosh Kaushik. आज आपको ajwayan के प्रयोग बताऊँगी कि ajwayan का हम कैसे प्रयोग करते हैं औषधीय रूप में। सबसे पहले देखिए, नजला जुकाम व सिर दर्द में ajwayan का पाँच से दस चम्मच ajwayan ले लें आप और फिर उसे गर्म करें, तवे पर गर्म कर लें और गर्म करने के बाद मलमल के कपड़े में उसकी पोटली बनाकर सूंघें। जब इसे सूंघेंगे तो छींकें आने लगेंगी और छींकें आने से नजला झड़ेगा और जुकाम वाला जो सिर दर्द है वो भी ठीक हो जाएगा। दूसरा है, ajwayan को साफ करके उसका चूर्ण बना लें, उसे कपड़े में छान लें। कपड़छन करने के बाद नसवार की तरह से उसे सूंघेंगे तो इससे जुकाम जो रुका हुआ कफ है जुकाम का वो झड़ेगा, जुकाम झड़ जाएगा, सिर दर्द ठीक हुआ। और मस्तिष्क में कई बार छोटे छोटे हमारे कृमि कीड़े हो जाते हैं, उनमें भी आपको बहुत लाभ मिलेगा। अब है ajwayan का खांसी में लाभ। देखिए, बहुत ज्यादा यदि आपको कफ गिर रहा है या बार बार खांसी आती है तो आप ajwayan लेंगे दो ग्राम, छोटी पिपली आधा ग्राम, इनका काढ़ा बना लेंगे। काढ़ा जैसे एक गिलास पानी में इनको डालेंगे और जब वो आधा रह जाएगा, आधे से कम रह जाएगा, वैसे काढ़े का होता है चौथा ही रहना, आधे से जब कम रह जाए तो उसे जब आप सेवन करेंगे तो आपको खांसी में बहुत लाभ होगा। सेवन की मात्रा है पांच से दस ग्राम, एक बार में पांच से दस ग्राम सेवन करना है आपको, अर्थात लेना है। दूसरा है सत ajwayan 125 मिलीग्राम, ajwayan का सत, उसमें दो ग्राम घी डालेंगे और पांच ग्राम शहद डालेंगे। इसको मिलाकर इसको अच्छी तरह से घोल लेंगे, मिला लेंगे। दो या तीन बार दिन में आधा आधा चम्मच थोड़ा थोड़ा लेंगे तो कफ बनेगा ही नहीं और खांसी ठीक हो जाएगी। Ajwayan का अगला प्रयोग है कि ajwayan का अर्क दिन में तीन बार, मात्रा लगभग आधी छोटी चम्मच लें। दुर्गंध युक्त कफ हो जाता है। ये कब होता है? जब हमें नजला हो जाता है, बहुत पुरानी खांसी हो जाती है तो हमारे कफ में दुर्गंध आने लगती है, बदबू आने लगती है। तो ये आधी छोटी चम्मच दिन में तीन बार आप ajwayan के अर्क को लेंगे तो ये दुर्गंध वाला जो कफ है वो निकल जाएगा और खांसी ठीक हो जाएगी। एक बार खांसी का उठाव होगा और सारा कफ निकल जाएगा, चेस्ट सारा खाली हो जाएगा आपका और फिर खांसी ठीक हो जाएगी। तो ये है ajwayan के नजला जुकाम, सिर दर्द, मस्तिष्क के कृमि और खांसी और कफ रोग में प्रयोग। आज की श्रृंखला में इतना ही। कल फिर मिलते हैं अगले आयाम के साथ। नमस्कार।